Lace का ये छोटा सा टुकड़ा मेरे पास बचा था और इसी का इस्तेमाल करके मुझे Trouser के दोनों पोंचों का डिज़ाइन बनाना था। इस Lace का इस्तेमाल करके मैं कमीज़ का डिज़ाइन पहले ही बना चुकी थी और बस ये थोड़ी सी Lace बची थी मेरे पास। अब Lace का ये टुकड़ा इतना छोटा था कि अगर मैं इसको पूरा लगाती तो Trouser के एक पौंचे पर भी अच्छी तरह से पूरा नहीं आने वाला था, तो इसीलिए मैंने इसको दो इक्वल पार्ट्स में स्प्लिट कर लिया। और जब भी आपके पास कोई ऐसी सिचुएशन आ जाए कि Lace कम बची है और कमीज़ की बाजू पर या फिर Trouser के पौंचे पर डिज़ाइन बनाना है, तो आप इस तरह से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए छोटे छोटे टुकड़े मैंने काट लिए हैं Lace के। अब कमीज़ के कपड़े में से मैंने एक चार इंच चौड़ी और तकरीबन सोलह इंच लंबी पट्टी ली है और इसके पीछे मैंने फ्यूज़ पेपर चिपका लिया था प्रेस की मदद से। अब इसे मैंने बीच में से फोल्ड कर दिया इस तरह और इसके नीचे स्केल की मदद से किनारी से तकरीबन थोड़ी सी ही दूरी पर एक मैंने लाइन इस तरह से ड्रॉ कर ली। अब जो मैंने Lace का टुकड़ा काटा था उसे मैंने बीच में से फोल्ड किया और इस तरीके से कपड़े की इस पट्टी के ऊपर रख दिया। ये देखिए, अब हमें Lace के साइज़ के हिसाब से यहाँ पर निशान लगाने हैं। तो Lace की किनारी से थोड़ा सा नीचे की तरफ मैंने यहाँ पर एक निशान लगा दिया, क्योंकि Lace की किनारी वाला हिस्सा तो वैसे भी सिलाई में दब जाएगा। और इसी तरह से मैंने Lace के साइड पर भी एक निशान लगा दिया। अब हमें इस तरह से यहाँ पर एक बॉक्स जैसा पैटर्न ड्रॉ करना है। इस तरह से अच्छे से डार्क करके मैंने इस पैटर्न को ड्रॉ किया है और अब हम इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे दूसरी तरफ। अब इसको हम अच्छे से ना हाथ से ही दबा देंगे, जिससे कि पेन से बना हुआ निशान दूसरी तरफ भी ट्रांसफ़र हो जाएगा। हल्का हल्का निशान दूसरी तरफ जब ट्रांसफ़र हो जाए तो उसको अच्छे से हमें ड्रॉ कर लेना है इस तरह। दोनों Trouser के पोंचों के लिए बिल्कुल इसी तरीके से हमें पैटर्न बनाना है। अब हमें Trouser के पोंचे के आगे इस पैटर्न को इस तरीके से रखना है और अब हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है। तो जो पेन से हमने निशान लगाया था बिल्कुल उसके ऊपर ऊपर हमें सिल देना है। एक बार मैंने नीचे की तरफ सीधी सिलाई लगाई और फिर जो बीच में मैंने ये बॉक्स वाला पैटर्न ड्रॉ किया था इसके ऊपर भी अच्छे से सिल दिया। अब सिलाई लगाने के बाद हमें इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक इस तरह से काट देना है।
और इसके साइड्स में भी कट्स लगा देने हैं छोटे छोटे कट्स लगाते हुए इस चीज़ का ध्यान रखना है कि सिलाई वाला धागा बिल्कुल भी ना कटने पाए। अब ऊपर से हमें इस कपड़े को भी फोल्ड करके सिलाई लगानी है, जो कि मैं पहले लगाना भूल गई थी। तो इस तरीके से मैंने इसको फोल्ड करके सिलाई लगा ली। अब इसको हमें ना सीधा करना है और किसी नुकीली चीज़ की मदद से हम इसके कोने भी अच्छे से बाहर की तरफ निकाल लेंगे इस तरह। और अब मैंने इसको अच्छे से प्रेस भी कर लिया है। तो प्रेस करने के बाद इसके पिछली तरफ हम तुरपाई कर देंगे बाद में, और अभी हम इसके ऊपर Lace लगाएंगे। तो ये Lace का टुकड़ा जो मैंने काट के रखा था उसे इस बॉक्स वाले पैटर्न के नीचे हमें रखना है और इस तरीके से सिल देना है। आप चाहें तो पहले पिन्स लगाकर Lace को कपड़े के साथ अच्छे से सेट करके रख सकते हैं, ताकि ये Lace अपनी जगह से बिल्कुल भी ना हिले सिलाई लगाते हुए, और उसके बाद इसके ऊपर पक्की सिलाई लगा सकते हैं। तो सिलाई लगाने के बाद इसके पीछे से एक्स्ट्रा Lace को हम काट देंगे और आप चाहें तो बाद में इसके पिछली तरफ इंटरलॉक करके इसको अच्छे से फिनिशिंग दे सकते हैं। तो ये देखिए, Trouser के पोंचे का ये बहुत ही सिंपल सा डिज़ाइन हमारा बनकर रेडी हो गया है और इस डिज़ाइन को आप बिल्कुल छोटे से Lace के टुकड़े के साथ भी बना सकते हैं। तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा और इसी तरह के और design ideas को देखने के लिए मेरे चैनल Knotty Stitches को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much for watching. Bye bye.